हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं ved yadav, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल our technical family पर। तो दोस्तों आ, ये जो वीडियो है इसका एक पहला पार्ट जो है हमने बना रखा है और उसमें हमसे एक मिस्टेक हुई थी कि मतलब 300 फीट तक के जो है नीचे सारी जानकारी जो है मैंने उस वीडियो पे दिए हैं, लेकिन किसी भाई के बोरवेल पे अगर 300 फीट के अंदर पानी है, 400 फीट, 500 फीट, 600 फीट, तो उसमें एक दो H.P. या फिर तीन H.P. के जो पंप हैं वो पानी जो है बाहर नहीं निकाल पाएंगे पाँच छः सौ सात सौ फीट से। तो उसमें क्या है, ज़्यादा H.P. के जो मोटर लगते हैं और ज़्यादा जो स्टेज होते हैं मोटर में, ज़्यादा स्टेज होने के चलते ही मोटर पानी को बाहर निकाल सकता है। और अलग-अलग पंप के हिसाब से मोटर का जो स्टेज का जो कैपेसिटी होता है वो पाँच से ले पाँच फीट से लेके दस फीट, दस फीट से लेके बीस फीट तक ऐसा होता है। तो 300 फीट तक का जो मिनिमम जो मोटर है एक H.P. दो H.P. का, वो पर स्टेज जो है दस फीट जो है ऊपर चढ़ाने का जो है कैपेसिटी रखता है। सपोज मान के चलिए कि आपके पास एक H.P. का दस स्टेज का एक पंप है तो वो 200 फीट तक जो है पानी निकाल सकता है। और अगर आपके पास 15 स्टेज या फिर 16 स्टेज का है तो वो 300 या फिर 320 फीट तक का जो है पानी आउटपुट निकाल सकता है। बाकी आपको जो है शॉप पे जाना है, अलग-अलग पंप के हिसाब से इस स्टेज का जो कैपेसिटी होता है वो बड़े पंपों में अलग-अलग होता है। तो आपको शॉप पे जाके इसको पहले क्लियर करना है कि इसका, इसके एक स्टेज का जो है पानी को कितने हाइट तक जो है ले जाने की कैपेसिटी है, तो उसको पहले पता कर लेंगे। उसके बाद नंबर ऑफ़ स्टेज आपको चूज करना है। यहाँ पे मैं एक स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ, आपको इससे जो है आसानी होगी। नंबर ऑफ़ स्टेज मान के चलिए, जैसा आपको एक स्टेज की मान के चलिए कैपेसिटी दस फीट है। सपोज एक एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि हर पंप का जो है दस स्टेज ही होता है, दस फीट ही होता है। तो एक स्टेज का दस फीट मान के चलिए आपको 500 फीट से पानी निकालना है तो 50 स्टेज का जो है पंप आपको चाहिए। 50 स्टेज का पंप रहेगा तो ही आप जो है उतनी गहराई से पानी निकाल सकते हैं। और एक H.P. का जो मोटर है वो उतना ज़्यादा स्टेज को, नंबर ऑफ़ स्टेज को जो है राउंड भी नहीं दे सकता है, इसलिए मोटर की जो H.P. है उसको भी जो है ज़्यादा किया जाता है ताकि पानी को बाहर लिया जा सके। और उसमें दूसरी चीज़ एक और देखना है, आपको ड्रिलर बताएगा आपका कि आपके बोरवेल पे पानी कितने इंच का है। मान के चलिए आपने आपके बोरवेल पे जो है 600 फीट पे जो है ढाई इंच या फिर तीन इंच का पानी मिला, मान के चलिए ढाई इंच का पानी मिला है, तो आपको उसमें से सिर्फ दो इंच पानी का ही आउटपुट लेना है। पूरी की पूरी अगर ढाई इंच की जो आउटपुट लेंगे ना, और मिट्टी में, मिट्टी वगैरह वाले सतह में अगर आपको पानी मिले रहेगा तो गंदा पानी वगैरह आता है और फिर बोरवेल के धंसने का जो चांस रहता है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो आप कोशिश करिए कि तीन इंच पानी है तो ढाई इंच लीजिए, ढाई इंच पानी है तो दो इंच का ही आउटपुट लीजिए, या फिर डेढ़ से दो इंच ऐसा ही मतलब आउटपुट लीजिए। और इसमें क्या है, अब आउटपुट लेने की क्या मतलब कैसे पता करेंगे, मान के चलिए आपके ड्रिलर ने बताया कि आपके बोरवेल पे ढाई इंच का पानी है, तो आपको जाना है मोटर के शॉप पे, और मोटर वाला जो जानकारी वाला जो ऐसा होता है चौकोन का, चौकोन सा जिसमें स्टेज वगैरह लिखे होते हैं, H.P. वगैरह सारे चीज़, उसको देखना है और नंबर ऑफ स्टेज उसके देखने हैं कि, और पूछना है कि इसका एक स्टेज का जो कैपेसिटी है वो कितना ऊपर जो है पानी चढ़ाने का है। उसके बाद क्या है कि आपको उसका एम एम देखना है, आउटलेट मतलब वाटर डिस्चार्ज का जो आउटलेट एम एम दिया हुआ रहता है, कितना एम एम जो है चालीस एम एम, पचास एम एम ऐसा करके दिया हुआ रहता है, तो उसको आपको इंच में कन्वर्ट करना है। अब आपको आपके ड्रिलर ने बताया है ढाई इंच और आपने कन्वर्ट किया, मान के चलिए यहाँ पे एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ मैं, इसमें इसको आप अगर कन्वर्ट करते हैं इस एम एम को तो ये आपका लगभग समथिंग वही डेढ़ इंच के करीब आउटपुट ये पंप देगा। और इसमें जो है हंड्रेड लीटर पर मिनट करके इसका जो कैपेसिटी है वो भी है, तो वो इंच आपका पता चल गया। आपको दो इंच ढाई इंच का पानी मिला है, डेढ़ इंच जो है आउटपुट देगा ये। बिल्कुल मतलब अच्छा पंप है, सही पंप है, सही चलेगा। मतलब ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि पानी एक इंच मिला है और हमने जो है आउटपुट दे रखा है कि डेढ़ इंच या फिर दो इंच पानी आउटपुट करेगा पंप, तो पानी जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा, फिर पंप रुक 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 के चलने लगेगा, कंटिन्यू जो है पंप नहीं चल पाएगा और हमें जो है थोड़ा सा अंदर ही अंदर तकलीफ़ होगी। तो इस तरीके से जो है पंप का चयन करें, जैसा पानी उससे एक आधा इंच या फिर एक इंच जो है पानी कम ही आउटपुट लें। अब आपको जो है V five, V four, V three ये सारे पंप जो है उसमें लगाने होते हैं, लेकिन अधिक गहराई पे जो है ये सब पंप जो है वर्क करते हैं ज़्यादा अच्छे से, साढ़े सात H.P. की। लेकिन अगर आप कम गहराई पे तीन H.P., पाँच H.P. की अगर पंप लगाते हैं तो ये सब पंप का जो डिस्चार्ज होता है, डिस आउटलेट या फिर डिस्चार्ज लेवल, वो बहुत ज़्यादा होता है। तो जैसे जैसे गहराई बढ़ती जाएगी वैसे वैसे इस इनका जो डिस्चार्ज लेवल है या फिर जैसे जैसे स्टेज, जितना ज़्यादा स्टेज रहेगा ना, उतना कम पानी जो है कोई भी मोटर देता है। तो उसको आपको देख लेना है कि कितने इंच का जो है आउटपुट है इस मोटर का, और इस हिसाब से आपको मोटर का चयन करना है। उम्मीद जानकारी पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक they दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके प्रेस कर लीजिएगा बेल आइकन को। ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। जय हिंद दोस्तों।